प्रतित वह जैसे कोई इस तरी मदूर स्वर्म गा रही हो किन्तु यहाँ इस सागर के मध्य में यहाँ कोई इस तरी कैसे हो सकती है वो वो देखो वहाँ हम इस मार्ग से अन्यों को बार आये हैं गए हैं अपने व्यापार के लिए लेकिन इस से पूरो हमने यह दिवप देखा नहीं यहाँ पर कितना हरावरा सुंदर और आकरशक दुईप है मार्ग नहीं है कदाचित हमें यहाँ रुकना चाहिए लिकिन जो आज तक नहीं था वो अचानक उत्पन हो गया उसके निकट जाना हमें उचित नहीं लग रहा अरे इसमें उचित अनुचित क्या है कदाचित हमें वहाँ से हमारी त्रिष्णा बुझाने के लिए मीठा जली प्राप्त हो जाए चलो इस दुईप पे चलते हैं कितनी सुन्दर इस्त्री है ये जितना सुन्दर सोर उत्दा ही सुन्दर रूप भी सुनिए अरे ये तो दुईप के भीतर चली गई शीग्रिता करो शीग्रिता से दुईप तक पहुचते हैं अरे वो देखिये वो जा रही वो सुन्दरी सुनिए अरे सुनिए अरे रुखिये हम आपको कोई शोदी नहीं पहुचाएंगे हम वन के इतने वीतर चले आये हैं कि वो सुन्दरी भी अद्रिश्य हो गई है तो उन्दी भी उत्पन होती जा रही है अंधेरा बढ़ता जा रहा है हमें वापस नौका पर लोड़ जाना चाहिए हाँ चलिए हमें जाने दो छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दीजिए हमें जाने दो अतितियों का स्वागत किये बिना जाने दू यह उचित नहीं है हमारे दूइप में आपका स्वागत है आप लोगों ने इस उजार वन को हरे भरे वन में परिवर्तित कर दिया यहां चारों और जल ही जल है नीर ही नीर मश्लिया ही मश्लिया मनुष्य और मनुष्य की जात यहां दूर दूर तक देखने सुनने को नहीं मिलता आशा है आपका पड़ाव यहां पर सुख कर रहा होगा सुक्कर तो अवश्य होगा किन्तो हमारे लिए धन्यवाद प्रिये तुमने इनकी उपस्तिती कहा के मिरीक शुदा और बढ़ादी अब नियंत्रंड नहीं होता आपने दारुक और दारुका को रिशी और्व के शाप से बचने का मार्ग सुजाया? देवताओं की प्रचंड क्रोध से उनकी रक्षा की? किन्तु वो तो फिर भी नहीं सुधरे, वो तो पुनह दुराचार में लिप्त हो गए एन असुरों का तो सुभाव ही ऐसा है गणिश, वो कभी नहीं सुधर सकते असुर देवता मनुष्य अथ्वा अन्य कोई भी जीव क्यों ना हो? मैं उसे सुधरने का एक अफसर अवश्य प्रदान करती हूँ अन्याय नहीं करती हूँ मैं, व्यक्ति की प्रवृति कैसी भी हो उसे सनमार्क पर चलने का एक अफसर अवश्य प्रदान करती हूँ मैं माता, मेरे मन में एक प्रश्न उत्पन हुआ है मुझे तेरा प्रश्ण अवश्य ग्यात है, किन्तु उस प्रश्ण का उत्तर मैं नहीं, वरुन देव देंगे पूछ अपना प्रश्ण वरुन देव, दारुका अपना वन सागर में ले गई, जो आपका स्थान है तो आप तो दारुका को वही बंदी बना सकते थे उस वन पर आप अपना अधिकार कर सकते थे तो फिर आपने ऐसा क्यों नहीं किया आपका प्रेश्न सर्वता उचित है प्रथम पूझे श्री गनेश हुआ ये के क्या हुआ वरुप देफ क्या अपने उने देखा कहां है वो आये मेरे साथ इंदेव क्या है क्या है आपका श्री खी आपका झाल झाल यह देवता लोग शांती से बैठने वाले नहीं है यह पुना वापस आ गए पर अब यह हमारा कुछ नहीं बिकाड पाएंगे झाल झाल अजगो उनelpर में भुज भाईब चला घड़िट्ग ik剛剛 पाला पाला इंडर शुड़ बसा की बसा है कंज चित ड्र क्व भाल खाल ये ये क्या हुआ अभी तो दारुका का वन यही था शन भर में ये कहां लूप्थ हो गया एक संपूर्ण अद्वीप अचानक द्रिष्टी से ओजल हो गया मा वो दीप अद्रिष्टी हो गया क्योंकि आपने दारुका को वर्दान दिया था कि वो अपने वन को अपने इच्छा अनुसार कहीं भी ले जा सकती है मैं बार-बार उस वन को ढूंडता हम वहाँ पहुंचते और जैसे ही हम उन पर आक्रमन करने वाले होते तो वो अद्रिष्टी हो जाता कभी-कभी तो वो असुर जल के भीतर जाकर छिप जाते थे अनेकों वर्षों तक असुरों ने सागर पर अपना प्रभाव स्थापित किया सागर के जीवों के साथ साथ उस पर यात्रा करने वाले यात्रियों को भी वो कश्ट पहुचाते थे व्यपारियों को बंदी बनाते थे और उनसे अपनी सेवा करवा कर स्वैम सुक्ष से रहने लगे निरंतर कठोर श्रम कर जब वो बंदी मृत्यू प्राप्त करते थे तो असुर अंग्य व्यपारियों का आखेट कर उन्हें बंदी बना लेते थे माता अर्थात उन आसुरों के कारण स्थिती बिगड़ती ही जा रही थी पृत्वी पर वो रिश्यों को ताड़ना देते थे और सागर में निर्दोश व्यापारियों को और हम इस संकट को दूर करने में असमर्थ थे कि अपने हेदय को और कठोर कर लो क्यों कि स्थिती तो और भी विगड़ने वाली थी किन्तु मा इससे बुरा क्या हो सकता था ऐसा क्या किया दारुक और दारुकाने उन्होंने एक ऐसे व्यक्ति को बंदी बना लिया जिसे उन्हें बंदी नहीं बनाना चाहिए था अ क्या उत्तम तम आनन्द है दारुका ये उत्तम मांस और उत्तम दासा प्रत्वी लोग में भी इतना आनन्द नहीं था दारुका इनको इनको ले जाओ इनको बंदी बनाओ ये ये बोजन के लिए बाद में प्रस्तूत करना इनको खाएंगे, लेजाओ चलो, असोर शरिष्ट का अदरिष नहीं सुना चलो, उट्टाओ, चलो हमारे साथ थो, तुपो तुपो अरे उस्ते बोलो! ओमनिश्री का बढ़ बढ़ाना सा? इतवर आउसे? ए चलो! असर श्रेश्षी दमसे कुछ पूछना चाहते हैं चलो! आगे बढ़ो! जा बढ़ बढ़ा रथ? ओम नमस्षिवाय अरे उचा बोलो! ओम नमस्षिवाय ओम् नमस्षिवाय ओम् नमस्षिवाय अम् नमस्षिवाय माता कॉन धाव वया पारी? महादेव का प्रियाभः सुप्रिया सुप्रिय जिसके कारण महादेव और देवी आधिशक्ती के मद्ध द्वांद की स्थिती उत्पन्ध हो गई आपके और पिताश्री के मद्ध द्वांद जब मा मुशिका सुर के विरुद मा उत्पन्ध हुई थी तब श्रिष्टी पर विनाश का कारण उत्पन्ध हुआ था यह स्मरण है मुझे क्या पुन वैसा ही हुआ है माता सच्चे भक्त की निर्मर भक्ती की अपार शक्ती को कम मताखना गणेश संतान के दुख को देकर जैसे माता पिता द्रवित होते हैं वैसे ही निश्ठावान भक्त का दुख हमें भी द्रवित करता है गणेश तब भग्वान नहीं अपी तु भक्त के माता पिता के रूप में परिणाम की चिंता किये बिना सब को छोड़ कर हम उसकी रक्षा के लिए प्रस्तोत होते हैं गणेश किन्तु माता ये द्वन्द आवश्चिक हुआ ही क्यों क्या कारण था माता आदी शक्ति और पिताश्री के मध्य द्वन्द का अनका मण ध्या ने उनननंकीर में घ्रता सब कुराण ने थैस दऑघरा इना क्या मया व्यक्षे ए है वाद्नन्सवेय थैन होड़्ला थे होड़ी थै results मैं ज्याता मैं कौन हूँ? मैं सरुशक्तिशाली असूर सेष्ट दारुक हूँ मैं तुम दारुक के वन में हो यहाँ यहाँ जिवन नर्म रत्ति फदिरन में करता हूँ इसलिए ओम नम्स्वाय बत बलो ओम दारुकाय नमा ओम नम्स्वाय यह इसे जितना शीक्र समझ में आ जाए उतना ही उचित है ओम नम्स्वाय ओम नम्स्वाय ओम नम्स्वाय जब कश्ट भोगेगा यह शिव्वा तो स्वयम सुधर जाएगा यह से नहीं मानेगा इसके कंदे पे यह मोटे मोटे दलक्त रखो इससे लेगे जाओ और चलाते भने घसिरते में लेके जानार जब इसके कंदों से खून टपकेगा इसके पहलों मैं शाने पनेंगे अब यह कहएगा ओम नम्स्वाय नम्स्वाय ओम नमस्शिवार हलीभांती जानता हूं कि तुम कौन हो समंधर पर यात्रा करने वाले व्यापारियों को आतंकित करते हो तो बस इतना है साहस है तुम में Dharuk तुम हमारी सवतंत repo दाइश शें सकते हो किन्तु हमारी भक्ती नहीं जिवेत नहीं चोड़ूँगा इसे नहीं सहोगे मेरे द्वारा मेरे भगवान का नाम का जाप करना तुम्हें दुसाहस लग रहा है फिर अपनी पत्नी को कैसे सहन करते हो तुम क्या वो आधि शक्ति की भक्त नहीं क्या वो उनके नाम का जाप नहीं करती ये धूर्ट शिवभग तो मेरी भक्ती पर प्रेश्न उठाकर सुआमी को तेजित करने का प्रयास कर रहा है इसे रोपना होगा मुझे इस उडण्ड शिवभग तो इसकी जेवा पर नियंतरन रखना सिखाना होगा मुझे मुझसे अपनी तुलना कर रहे हो मेरी भक्ती के फल सोरूप सुआम माता आदिशक्ती ने हमें वचन दिया है कि वो मेरे समस्त असुर समुदाई की रक्षा करेंगी मेरी माता की प्रति भक्ती के लेश मात्र भी नहीं हो तुम अगर ऐसा होता तो स्वेम महदेव प्रकट होते तुम्हारी रक्षा करने के लिए आज जहां तुम बंदी बने खड़े हो जहां तुम्हारे जीवन और मृत्यू का निर्णे हमारे हाथों में है और ये वन मैंने माता की भक्ती से अर्जित किया है और ये मेरे और मेरे स्वामी की भक्ती की अपार शक्ती का आधार है क्योंकि मा अधी शक्ती ही मेरी रक्षक है और तुम मेरे अनुसार एक मूर्क व्यापारी हो कोई भक्त नहीं यदि महादेव तुम्हारी भक्ती का मान रखते तो स्वयम यहाँ पर प्रकट होते किन्तु कहाँ है वो हमें तो नहीं दिखाए देरे और तुम मेरे स्वामी के समक्ष बेडियों में जक्डे हुए दीन ही न वस्था में एक निर्बल असहाय बंदी हो हां ये से नहीट असे नहीं मने गा इसकी आतमा में समाहित हिरे श्यवभती अम्हारी इसके रखत की एक बूम सही निकाड़ूंगा मैं तो निरंतर जारी रखो ज्रोम नमस्योय जारी था मझेगताव तिरा शियुकास हैं करो ड्ünden ओम नमस्योय ओम नमस्योय ओम नमस्योय ओम नमसिवाय ओम नमसिवाय ओम नमसिवाय training अमद्ट् JK C नौर अधिनकी नमसिवाय ओम नमसिवाय ओम हुआ यहोला यह खुटलू है कहे नरू कर woven है ओम नमसिवाय ओम नमसिवाय यह अचानक संपून वातावरान इत्ना भयंकर रुप क्यो ले रहा है ओम नमसिवाय भाल राखो एटोल आफ जया सुनिंग भाल है दिंग अन्ज साय कम लंने निम नाय कमारी उर इये भोग कोपन क्साइब पिशादो पिशादो पीशादो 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 आपनी रुकाँ पिताश्री अपने भक्ति की रक्षा के लिए प्रस्तूत हो गए तब मुझे भी ऐसा ही प्रतीत हुआ रहे किन्तु नहीं उन्होंने तो स्थिती और भी विकट कर दी किन्तु वहां पिताश्री की आने से स्थिती बिगड कैसे गई माता क्योंकि इससे महादेव और आदिशक्ती के मद एक तना फूर्ण और भयंकर यूथ की स्थिती उत्वन हो गई थी गणेश विकट और विप्रीत परिस्थिती में भी जो अपने इश्टो और भगवान को नहीं भूलते वही सच्चे भक्त कहलाते हैं और भगवान भी अपने भक्त का ध्यान रखते हैं झाल रखते हैं